सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है। शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है।
वीरान गलियां, सुनसान सड़कें, काले चादर में लिपटी ये आलीशान इमारतें इस बात का इशारा कर रही हैं कि कल फिर सुबह होगी, कल फिर सूरज निकलेगा और उसकी किरणों से ये सारा संसार फिर से जगमगा उठेगा। दिन हो या रात, दोनों प्रकृति के काल चक्र हैं और इसी धरती पर मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जिसके चरित्र को समझ पाना लगभग असंभव है। कम से कम वर्तमान स्थिति को देखकर ऐसा कहना बिल्कुल भी गलत ना होगा। दिन के उजाले हों या रात के अंधेरों में, या यूं कहें कि हकीकत के आईनों में दिखता है इनका दोहरा चरित्र, यानी double face. हमारे ग्रंथों और शास्त्रों में स्त्री के अनेक रूपों का वर्णन मिलता है, जैसे सरस्वती, दुर्गा, काली, शारदे इत्यादि। लेकिन यह चित्रण अब इतिहास के पन्नों पर जाकर कहीं सिमट से गए हैं शायद।
ऐसे में अगर बात आज की नारी की की जाए तो अधिक शक्तिशाली, सुदृढ़, कामयाब और अधिक महत्वाकांक्षी। महत्वाकांक्षी होना कोई गलत बात भी नहीं, लेकिन समाज की खोखली पुरुष प्रधान प्रवृत्ति कल भी प्रबल थी और आज भी। कल भी नारी को सिर्फ उपभोग की वस्तु समझा जाता था और आज भी। मगर चरित्रहीन जैसे लांछन सिर्फ स्त्री पर ही क्यों? ऐसे ही विचारों से जन्मी मेरी आज की कहानी है रश्मि। रश्मि, सुबह की पहली किरण, सुंदर, शोख, चंचल। चंचलता ऐसी मानो किसी का भी दिल मोह ले। पांच वर्ष की उम्र में ही मां का देहांत और पिता के असीम प्यार और देखभाल में इसने अपने जीवन के बाईस वर्ष पूरे किए। उम्र के साथ साथ महत्वाकांक्षाएं भी प्रबल होने लगीं। यह है रवि, हमारी कहानी का दूसरा किरदार।
क्या हुआ? कुछ ढूंढ रहे हैं आप?
कुछ जरूरी पेपर ढूंढ रहा था।
वो सब छोड़िए, लीजिए अपनी चाय।
Thank you, thank you very much.
Welcome.
Hmm Ravi से बात होगी तुम्हारी?
हाँ, हो गई है बात।
क्या बोला वो?
वो चलने को राजी है।
Thank God वो चलने को तैयार हो गया, वरना आजकल के लड़कों पे ज्यादा भरोसा ठीक नहीं है, पता नहीं कब क्या कर जाएं।
आप भी ना खामखा अपने रवि पर शक करते हैं। अरे हम लोग तो खुशनसीब हैं कि हमें रवि जैसा संस्कारी बेटा मिला है।
पापा, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, आप कहे तो मैं आपको डॉक्टर के पास छोड़ता जाऊँ?
नहीं बेटा, तुम जाओ, तुम्हारे ऑफिस के स्टाफ हड़ताल पर हैं, जाकर उनकी समस्या देखो।
ठीक है पापा।
वैसे भी अभी तैयार होने में अभी वक्त लगेगा।
बेटा शाम को घर जल्दी आना, लड़की वालों के घर जाना है।
हाँ माँ।
ओके?
ठीक है माँ, मैं आ जाऊँगा, बस आप लोग तैयार रहना। बाय पापा, बाय मामा।
बाय बेटा।
रश्मि बेटा, आज तुम कॉलेज नहीं गई?
नहीं पापा, एक्चुअली आज हमारे डिपार्टमेंट की फैकल्टी की लीव है, इसलिए हमारी क्लास सस्पेंड है।
ओह अच्छा अच्छा। बेटा ऐसा है कि शाम में रवि के घर वाले तुम्हें देखने आ रहे हैं। वो मैं चाहता था कि तुम अपने होने वाले जीवन साथी की तस्वीर तो देख लेती।
नहीं पापा, आपने जिसे पसंद किया होगा ठीक ही होगा वो।
ओह बेटा, आज तुमने मुझे अपनी माँ की याद दिला दी। ठीक है बेटा, तुम शाम की तैयारी करो, मैं शर्मा जी को कंसाइनमेंट लेटर देकर आता हूँ।
ओके पापा।
ओके ओके बेटा, बाय।
हम्म हम्म।
<laughs> भाई साहब, पता है आपको, मेरे रवि ने आपके बेटी की तस्वीर भी नहीं देखी, बस हमारे फैसले पर चला आया यहाँ।
<laughs> बहन जी, ये सब तो संस्कारों में होते हैं। मैंने सुना था कि जोड़ियां ऊपर से बनकर आती हैं, शायद ये उसी का प्रभाव है। आप लोगों को बताएं कि मेरी बिटिया रश्मि ने भी रवि की तस्वीर देखे बिना ही इस रिश्ते के लिए हाँ कर दी।
बिल्कुल सही कहा आपने भाई साहब, ऐसी चीजें तो आजकल सिर्फ किताबों में देखने को मिलती हैं।
भाई साहब, अब आप रश्मि को भी बुला लीजिए, हमारी आंखें हमारी होने वाली बहू को देखने के लिए तरस रही हैं।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। रश्मि, ओ बेटा रश्मि,
जी पापा।
बेटा चाय लेकर यहां आना।
हाँ आ रही हूँ।
हाँ बेटा, रखो।
अरे तुम?
तुम?
अब तुम लोग एक दूसरे को जानते हो?
हाँ नहीं माँ, मैं तो बस।
कोई बात नहीं बेटा, अब तो ये सब आम बातें हो गई हैं। आओ बेटा बैठो। क्या नाम है तुम्हारा?
नाम में क्या रखा है? क्या करोगे नाम जान के?
बस यूं ही पूछ लिया।
क्यों शादी करोगे मुझसे?
माँ, मैं इस लड़की से शादी नहीं करूंगा।
पर क्यों बेटा?
माँ, मैंने कहा ना, चलो यहां से।
पर क्यों बेटा?
क्यों? आने के समय तो सब कुछ ठीक था, ये अचानक क्या हो गया तुमको?
माँ, लोगों के साथ सोना इसका पेशा है।
ये मेरा पेशा नहीं है, ये मेरी सोसाइटी मेंटेन करने की मजबूरी है। और तुम लोग भी तो अपने माँ बाप से छिप कर आते हो हम जैसी लड़कियों के पास अपनी हवस पूरी करने के लिए। अक्लमंदी इसी में है, तुम अपने काम से मतलब रखो। फल खाओ, पेड़ गिनने से क्या फ़ायदा?
It's okay, लेकिन तुम ये सब करती क्यों हो?
मैंने बताया तो, अगर यही सवाल मैं तुमसे करूँ तो?
मेरे पास जॉब है, पैसे हैं, अच्छी लाइफ है, लाइफ एंजॉय कर रहा हूँ।
ओ ओ वेरी गुड। क्या हम लड़कियां अपनी लाइफ एंजॉय नहीं कर सकती?
<laughs> ओ ओ मतलब महत्वाकांक्षी।
महत्वाकांक्षाएं रवि की या रश्मि की? महत्वाकांक्षाएं तो स्त्री और पुरुष दोनों में पर्याप्त होते हैं, मगर चरित्रहीनता सिर्फ स्त्रियों पर ही क्यों थोप दिया जाता है? ऐसे में समाज के हर चेहरे पर खोखलापन इस कदर सवार हो चुका है मानो इंसानियत शून्य हो चली है शायद। गौतम बुद्ध के कथन अनुसार समाज का हर वो व्यक्ति चरित्रहीन है जो किसी भी पराई स्त्री या पुरुष के शरीर का अनुचित स्पर्श करता हो या उनके साथ अवैध शारीरिक संबंध रखता हो।
मैंने ऐसी लड़की आज तक नहीं देखी है। बाप के सामने सती सावित्री बनी बैठी है, लेकिन लक्षण राम राम।
तुम ये मत भूलो कि जिस लड़की को तुम चरित्रहीन बता रही हो उसके साथ तुम्हारे बेटे ने भी रात बिताई है, फिर वो चरित्रवान कैसे?
तो आप क्या चाहते हैं, रास्ते के धूल को अपने बेटे के माथे का तिलक बना दूं?
तुम ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए कह रही हो क्योंकि तुमने बेटे को जन्म दिया है। अगर बेटी को जन्म दी होती तो ऐसा कभी ना कहती।
ज्यादा ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, मैं जानती हूँ मैं क्या कह रही हूँ।
अरे कम से कम नारीत्व का तो ख्याल रखो। एक औरत होकर एक लड़की की इज्जत को नीलाम कर रही हो। कभी अपने संतान की गलतियों पे भी गौर करके देखो।
मैं अपनी कहानी को विराम नहीं दे सका शायद, और सादत हसन मंटो साहब ने भी मैं क्या खूब कही है कि मैं उस सोसाइटी की चोली क्या उतारूं जो साली पहले से ही नंगी है। वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा।